नमस्कार साथियों, कैसे हैं आप लोग? आशा करता हूं आप लोग अच्छे होंगे। दोस्तों, काफ़ी लंबे समय से Kolkata zone का बेसब्री से इंतज़ार था कि कब से इसका फर्स्ट पैनल लिस्ट आएगा। तो दोस्तों अभी अभी इसका फर्स्ट पैनल लिस्ट जारी कर दिया गया है लेवल सिक्स के रिगार्डिंग स्टेशन मास्टर और कमर्शियल अप्रेंटिस दोनों के लिए। और साथ में दोस्तों जो भी कैंडिडेट यहाँ पे मेडिकली अनफिट पाए गए हैं उनके लिए यहाँ पे मेडिकली री अपील करने का भी डेट जो है वो जारी कर दिया गया है और उसका कंप्लीट प्रोसेस भी आ चुका है। तो दोस्तों स्क्रीन के ऊपर आप देख पा रहे होंगे government of India, ministry of railway, railway recruitment board, Kolkata. यहाँ पे देखिए provisional result for part panel of level six post of commercial apprentice and station master against category number one and category number two central employment number एक दो हज़ार उन्नीस एन टी पी सी। यहाँ दोस्तों आप देख पा रहे होंगे roll number of the empanel candidates arranged roll number wise left to right. यहाँ पे देखिए रोल नंबर वाइज, ये मेरिट वाइज अरेंज नहीं है, रोल नंबर वाइज अरेंज है। सो दोस्तों देख सकते हैं साउथ ईस्टर्न रेलवे से कमर्शियल अप्रेंटिस के लिए दो कैंडिडेट का चयन हो चुका है, जबकि यहाँ पे आप देख पा रहे होंगे ईस्टर्न रेलवे के लिए स्टेशन मास्टर से यहाँ पे आ, टोटल मैं आपको दिखाना चाहूँगा कितने कैंडिडेट यहाँ पे सेलेक्टेड हुए हैं। तो दो सौ तिहत्तर, टू हंड्रेड सेवेंटी थ्री, दो सौ तिहत्तर कैंडिडेट यहाँ से चयनित हो चुके हैं दोस्तों। वहीं यहाँ पे देखिए टू पॉइंट, यहाँ पे फोर्टी नाइन कैंडिडेट साउथ ईस्टर्न से सेलेक्ट हुए हैं। और यहाँ देखिए टू पॉइंट जीरो में बताया गया है result of the following candidates have been withheld due to non receipt of medical certificate. यहाँ पे देखिए चार कैंडिडेट ऐसे हैं जिनको ये जॉब देने से रोक लिया गया है, क्योंकि यहाँ पे बताया गया है रिसिप्ट ऑफ मेडिकल सर्टिफिकेट, मतलब कि मेडिकली अनफिट पाए गए होंगे, इस वजह से इन्हें विथहेल्ड रख लिया गया है, मतलब जॉब देने से इनकार कर दिया गया है। और यहाँ पे देखिए दोस्तों marks of last empanel candidates category railway and community wise category number one post commercial apprentice in south eastern. यहाँ पे देखिए यूआर का जो है वो 99 कट ऑफ लगा है कमर्शियल अप्रेंटिस के लिए। वहीं दोस्तों स्टेशन मास्टर के लिए देखिए ईस्टर्न रेलवे से जो कट ऑफ लगा है वो देख पा रहे होंगे यूआर का 69 है, एससी का 64 है, एसटी का 61, ओबीसी का 66 और दोस्तों ईडब्ल्यूएस का 66, ई एक्स सर्विसमैन यूआर का 51, बाकी ये आप ई एक्स सर्विसमैन में एससी का 41 और ई एक्स सर्विसमैन में ओबीसी का 46 लगा है। वहीं दोस्तों साउथ ईस्टर्न रेलवे से बात करें इस जोन इस जोन से, तो यहाँ पे देखिए marks of empanel candidate यूआर का जो गया है दोस्तों वो 68 है, एससी का 63, एसटी वालों का 61, ओबीसी 66, ईडब्ल्यूएस 66 और ई एक्स सर्विसमैन यूआर का 55, ई एक्स सर्विसमैन ओबीसी का 57 लगा है। तो ये एक महत्वपूर्ण अपडेट था दोस्तों। और साथ में मैं आपको यहाँ दिखाना चाहूँगा जो कैंडिडेट यहाँ पे मेडिकली अनफिट पाए गए हैं उनके लिए भी री मेडिकल का यहाँ पे ऑप्शन आ गया है। सो दोस्तों स्क्रीन के ऊपर आप यहाँ पे देख पा रहे होंगे the following candidate were sent for examination of medical category A two, A three, B two, C two. यहाँ पे देखिए नेम दिया गया है, रोल नंबर दिया गया है, हॉस्पिटल का नेम है और मेडिकल फिटनेस कैटेगरी यहाँ पे देखिए ये जो बंदे हैं वो ए थ्री, बी टू और सी टू में फिट हैं लेकिन अनफिट है ए टू में। ये देखिए कैंडिडेट ए टू और ए थ्री में फिट हैं पर B two, sorry A two A three में अनफिट है पर बी टू सी टू के लिए फिट हैं। यहाँ पे देखिए ए टू के लिए ये अनफिट है, ए थ्री, बी टू और सी टू के लिए ये फिट हैं। तो आ, सारे कैंडिडेट का आप एक बार देख पा रहे होंगे। टोटल जो है वो बाईस कैंडिडेट ऐसे हैं जो कि ए टू मेडिकल क्राइटेरिया में अनफिट पाए गए हैं और उससे नीचे वाला में फिट है। तो हो सकता है कि यहाँ पे देखिए एनेक्सर टू के अंदर यहाँ पे दिया गया है दो कैंडिडेट, तो टोटल इस तरह से चौबीस कैंडिडेट हैं जो कि यहाँ पे अनफिट पाए गए हैं दोस्तों। तो इनके रिगार्डिंग इनको री अपील करने का ऑप्शन दिया गया है और फिर से दोस्तों हो सकता है कि यहाँ पे सेकेंड पैनलिस्ट डीवी के लिए निकाला जाएगा। तो आप चाहें तो दोस्तों यहाँ पे मेडिकली री अपील कर सकते हैं, आ, चाहे तो स्पीड पोस्ट से कर सकते हैं या फिर डायरेक्ट जो है वो एड्रेस में डायरेक्ट जा कर के विज़िट कर सकते हैं। एक हज़ार रुपये का डिमांड ड्राफ्ट आपको इसके लिए बनाना पड़ता है। तो दोस्तों ये महत्वपूर्ण दो अपडेट था। जैसे ही दूसरे बोर्ड का रिजल्ट आता है तो मैं यहाँ पे आपको सूचित कर दूंगा। मिलते हैं साथियों अगले वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।